हेलो दोस्तों, जून 20 से 24 पाँच दिन नया सप्ताह आ रहा है। यहाँ पर कौन से इंपॉर्टेंट इवेंट्स है जिस पर इन्वेस्टर्स को ध्यान रखना है उसके बारे में हम बात करेंगे। आठ कंपनियाँ हैं जिनकी इंपॉर्टेंट dividend डेट्स आ रही है उसको हम समझेंगे। दो कंपनियाँ एक्स bonus जा रही है उसको हम समझेंगे, और इंटरनेशनल कौन सी इवेंट्स हैं उसको हम जानेंगे। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करते हैं dividend की डेट के साथ। तो सबसे पहले ब्रिटानिया 20 जून शुरुआत ही होगी, 20 जून ex dividend date Britannia की फिफ्टी सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसा। तो दोस्तों इसके ऊपर ऑलरेडी हमने पहले जो है वीडियो बनाया हुआ है, जहाँ पर हमने जो हमारे जो, अ, कम्युनिटी मेंबर्स हैं, जो सब्सक्राइबर्स हैं, उसको उनको इनके बारे में बिल्कुल इंफॉर्मेशन पहले से ही आ गई थी। दूसरा पॉलीकैब दोस्तों, पॉलीकैब ट्वेंटी फर्स्ट जून, इस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है। फॉर, इसका फोर्टीन रुपीज का dividend है और ट्वेंटी फर्स्ट जून जो है इंपॉर्टेंट डेट है। फिर है supreme industries, supreme industries पर वीडियो आज ही अपलोड हुआ है, अट्ठारह रुपए का dividend है और ट्वेंटी फर्स्ट जून है एक्स dividend date. उसके बाद है इंडियन होटल्स, बाईस जून एक्स dividend date है, चालीस पैसे का dividend है दोस्तों। अब इंडियन होटल्स और ये जो बाकी के जो चार शेयर आप जो देख रहे हैं उस पर हम किस पर रिव्यू करें जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। फिर happiest minds दो रुपए का dividend, तेईस तारीख जो है वो एक्स dividend date है। फिर CAMS तेईस जून सेम बारह रुपए का dividend. फिर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या BSE तेरह रुपए पचास पैसे का dividend और सेम तेईस जून एक्स dividend date है। और लास्ट में बालकृष्णा इंडस्ट्रीज चौबीस जून है एक्स जो dividend डेट है और चार रुपए का यहाँ पर वो dividend दे रहे हैं। तो यहाँ पर तीन कंपनियों पर ऑलरेडी वीडियो बन चुके हैं और उनका हमने डिटेल में एनालिसिस किया हुआ है, बिजनेस एनालिसिस जो हम फोकस करते हैं। हम रोज के एक दो दिन के टारगेट्स पर बिल्कुल भी हम नहीं जाते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर मतलब सीरियस में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होना चाहिए, मजबूरी में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर नहीं होना चाहिए, जो अभी फिलहाल मार्केट में बहुत इन्वेस्टर्स अनफॉर्चुनेटली बन गए हैं, जो कि बहुत ही अच्छी चीज तो नहीं है, कोई चाहता भी नहीं है, लेकिन बुल मार्केट में ऐसा हुआ है। अब दूसरा इंपॉर्टेंट डेटा bonus का, तो दो कंपनियाँ एक्स bonus जारी है, मतलब उनका शेयर प्राइस बिल्कुल गिरा हुआ नजर आपको आता, आ, आ सकता है। जैसे बाईस जून को Ajanta pharma one is to two ratio में bonus है, और फिर नजारा टेक्नोलॉजीज चौबीस जून को उनका जो bonus है एक्स bonus होंगे तो वन इज टू वन का उनका भी जो bonus का रेशियो है वो आपको देखने को मिल सकता है। अब इंटरनेशनल इवेंट्स, तो दोस्तों बीस तारीख को यूएस मार्केट्स क्लोज्ड है, तो वहाँ पर जून टेंथ करके, मेरे लिए भी ये थोड़ा नया टर्म है यूएस मार्केट, यूएस से रिलेटेड, तो June tenth national independence day है, तो बीस तारीख को वहाँ की मार्केट क्लोज्ड रहने वाली है, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। फिर बीस तारीख को चाइना भी रेट हाइक कर रहा है, यानी एक्सपेक्टेड तो नहीं है कि वो रेट हाइक करेंगे, लेकिन वन ईयर और फाइव इयर्स का इंटरेस्ट रेट्स पर बैठक होने वाली है। फिर इक्कीस तारीख को यहाँ पर यूएस का जो हाउसिंग का जो डेटा है वो आने वाला है कि क्या किस हिसाब से जो हाउसिंग एक्टिविटी या जो घर लेने का एक्टिविटी बढ़ा है या घटा हुआ है उसके बारे में। और फिर इन्फ्लेशन को लेकर जो ग्रेट ब्रिटेन और कनाडा इसका जो है, जो रेट्स हैं उसके ऊपर भी डिस्कशन होने वाला है 22 तारीख को दोस्तों। तो ये कुछ इंटरनेशनल इवेंट्स, लेकिन इंटरनेशनल इवेंट के साथ साथ bonus इवेंट्स भी हैं और एक्स dividend इवेंट्स भी बहुत सारी है दोस्तों। तो जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपके व्यूज। छोटा सा वीडियो था, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you very much दोस्तों।